हलो गुडिविनिंग आप सभी का स्वागत है हमारे एक नई वीडियो में देखिए दोस्तों आज हम इस वीडियो में BSOC 134 के प्रिबिएस येर के कोस्टन पेपर को देखेंगे जिसमें मैं आपको हिंदी और इंगलिस दोनों मीडियों के मैं आपको कोस्टन पेपर को लेगा जिससे आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं तो आपको प्रिप्रेशन कसी करनी हैं दो साल के कोस्टन पेपर हैं आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टन होने वाला है इसलिए इस वीडियो को पूरा देखीगा और आगर आप पहली बार चैनल पर आया है तो आपस का कोस्टन पेपर दिखाऊंगा फिर मैं आपको दिसंबर 2021 वला यानि दो साल के कोस्टन पेपर देखेंगे और हिंदी और इंग्लिस दोनों मीडियम में चलिए सबसे पहले मैं आपको हिंदी मीडियम का कोस्टन पेपर दिखाता एक काम कीजेगा आप अपनी नोट बुक निकाल लो या अपनी जो आपकी इग्नूसे बुक मिली है, कहीं कहीं इन सारे कोशनों को आप इनको लिख लीजेग, ठीक है, इह involved in important है, इन सभी को note down कर ले, notebook में निकाल गे और video को रोक रोक के सभी कोशनों को जरूर लिख लीजग, बहुत important है ठीक है और फिर बताऊंगा इनकी फिर प्रप्रशन कहां से करनी है एक्जाम के लिए ठीक है चलिए सबसे पहले हिंदी मीडियम के कोस्चन दिखाता हूँ ठीक है देखीगा यहां पर आगया क्या है BSOC 134 जून 2022 का यह आपका कोस्चन पेपर है जून 2022 का है जहां पर भी आप देखेगा BSOC 134 समाज साच्री जाच की विधियां ठीक है इसको मैंने पढ़ा भी रखा और काफी अच्छे से मैंने बता था आपका जो एक्जाम होगा वो 100 नंबर के पेपर होगा 100 माक्स का और इसमें 35 नंबर यानि जिस बच्चे के 35 माक्स आएंगे वो 5 है तीन घंटे का आपका एक्जाम होने वाला है ठीक है और इसमें जो आपको दे रखा ध्यान से दीखे गया है निम लिखित में से किनी 5 प्रश्ट में कुतर है निम आपको 5 प्रश्ट करने है ठीक है 5 प्रश्ट करने है और 400 यानि 400 सब्धों यानि 400 वर्ड में आपको लिखना है तो आपकी जो अंसर शीट रहे जो उसमें 4 से 5 पेज लिखेगा एतना इनफ रहेगा और सभी question क्या है 2020 बियानी 2020 नंबर के आपके सभी question रहने वाले हैं तो यहाँ पर देखेगा next चलते हैं पहला जो हमारा question है देखेगा important है सारे question important है इनको लिख लीजिए पहला question क्या है सामाजिक सोध में समास्थात्रिये परिकलपना पर एक note लिखिए पहला question आपका जो रहेगा next चलते हैं next हमारा जो दूसरा question क्या रहेगा देखेगा परिणाम गत्मा सोध की महात्मूर विशेश्ताओं को उजागर कीजिए तीसरा question क्या है सामाजिक सोध के उद्देश का वर्णन उचित उदाहरन देते हुए कीजिए सारे बीस बीस नंबर के question है ठीक है चोथा question क्या है समाज सासरे सिधान पर आधारित अनुभविक सोध के अध्यनों का वर्णन कीजिए चोथा question next हमारा जो question है पांचों question देखेगा विशे निफ्टा पर दूर्खिम के विचारों का वर्णन कीजिए चोथा question अनुभव जन्मे सोध के के है विविद आयामों की चर्चा कीजिए चोथा question लिख लो सारी important है next हमारा जो question है सातों question क्या है गुडात्मक सोध के लक्षन क्या है चर्चा कीजिए आठमा question क्या है सामाजिक सोध में अउलोकन का महत्त लिखे total 8 question है जो मैंने आपको June 2012 के एक question paper अभी मैं आपको और बताऊँगा चलिए यही जो question है English medium में ले जो बच्चे हैं उनके लिए भी मैं आपको question दिखा देता हूँ वो आप भी अपने English medium ले जो student है आप भी बच्चे अपने question को note down कर लिजे ठीक है BSOG 134 June 2022 का question paper है एक English medium में दिखाऊँगा जो English medium के बच्चे हैं आप इसको लिख लिजे एक question paper आभी और दिखाऊँगा इसलिए उसको भी जरूर देख लिजेगा 100 marks का paper होगा 3 hours का paper होगा ठीक है आपको 5 question attempt करने है 400 वर लिमिट रहने वाली है सभी question 20 marks यानि 20 number के है पहला question है आप इसको note down कर लिजे दूसरा question है आप वीडियो को रोक करके आप इनको लिख सकते हैं अपने notebook में note down कर लिजे next आपका है तीसरा question है आप इसको लिख लिजे चौथा question है इन सभी question को आप लिख लिजे ठीचो total 4 question होगे next चलते है हमारा जो question है question number 5 है आप इसको note down कर लिजे question number 6 है आप इसको भी क्या कर सकते है easily से note down कर लिजे question number 7 है आप इसको भी note down कर लिजे question number 8 है इसको भी लिख लिजे total 8 question है 5 question आपको लिखने रहेंगे exam में और सारे 20 marks से गरेंगे और आपको minimum 4-5 page answer seat वाला जो page रहगा 4-5 page लिखेगा ठीक है जैसे एक page होता उसमें एक front side होती यह back side होती यानि front एक back दो इस type से paper को count कीजेगा seat को count कीजेगा और 4-5 page लिखेगा अगर आप इतना लिखते हैं तो आपके अच्छे marks आ सकते हैं एक question paper मैं आपको और दिखाता हूँ और फिर मैं आपको बताऊँगा कि आपको exam की तयारी कहां से करनी है आपको वीडियो कहां से मिलेगा ठीक है चलिए देख लेते हैं एक और question paper को पेपर आ गया है B.S.O.C. 134 का है December 2021 का पहले मैं Hindi medium का दिखाता हूँ फिर मैं आपको English medium आपको question paper दिखाँगा तो एक question इस a question भी बहुत ज़्यादा important है B.S.O.C. 134 समाज सास्री जाज की विदिया 100 number का आपका paper होने वाला है 3 गंटे का आपका paper होगा 5 question है 400 सब्दों में आपको लिखना है सारे जो question हो 2020 marks के रहने वाले है ठीक है तो पहला question हमारा आ गया है इसको लिख लिजगा सारी question लिख लो ठीक है no down कलो सामाजिक सोध से आप क्या समझते हैं common sense से यहां किस प्रकार अलग है 20 number ठीक है दूसरा question क्या है सामाजिक सिधान से आप क्या समझते हैं इसके विभिन मूल तत्तों की चर्चा कीज़े 20 number सारे 20 20 number के हैं सामाजिक सोध में समाहित वस्ट निष्टा उग्जेक्टिव पर आधारित काल पोप रिस के दृष्ट कोन की ब्यक्षा कीज़े 20 number तीसरा question चौथा question रिस्ट फेक्सिविलिटी पर गोल्डरनर के दृष्ट कोन की चर्चा कीज़े 20 number का question चौथा question नेक्स चलते हैं अमारा जो पांचवा question है पांचवा question देखे question number 5 क्या question number 5 समाज सास्त्र योम सामाजिक मानो विज्ञान के निगमन की विधी उपयोगिता की व्यक्षा कीज़े 20 number का question रहेगा आपका नेक्स चलते हैं चलते हैं चलते हैं इसी जो दिसंबर 2021 का question पेपर है यहीं इंग्लिस मीडियम में भी दिखा देता हूँ ओ भी बच्चे इंग्लिस मीडियम बच्चे भी इसको लिख लिए फिर मैं आपको बताऊँगा आपको वीडियो कहां से मिलेगा और आपको exam की preparation कहां से करनी है ठीक है यहाँ पर देखेगा क्या है BSOC 134 ठीक है दिसंबर 2021 का question पेपर है दूसरा question पेपर है जो बहुत ही ज्यादा important है 100 marks का exam होगा 3 house करेगा 5 question लिखने है 400 world limit है सारी जो question है 20-20 marks के रहने वाले हैं तो इन सभी question को आप note down को लो पहला question है यह 20 marks को इसको note down को लो note book में लिख लो भीया ठीक है अपनी जो book उखो है दूसरा question भी 20 marks का है लिख लीजे वीडियो को रोग करके लिखने लिए question no.3 है इसको भी आप लिख लीजए वीडियो को पोज करके लिख लेना सारी question को question no.4 है आप इसको भी note down कर लिजे question no.4 जो आपसे पूंचा गया सारे के सारी important question है next आपका जो question है question number 5 है ठीक है आप इसको भी लिख लिख लिखे question number 5 note down को है question number 6 है आप इसको भी note down को लिखे सारे के सारे important है next है question number 7 इस भी 20 marks का है लिख लिख लिखे गा question number 8 है इस भी 20 marks का है तो 2 question paper थे मैंने आपको 2 साल के question paper पर मैंने आपको दिखा दिये, अब आपको BSOC 134 जो आपका है, इसके आपको कैसे मिलेगा कि जिससे आप exam की अच्छे से अच्छे preparation कर सकें, तो आपके वीडियो कहां से मिलेगी, चलिए ओ, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है कि वीडियो आपको कहां से मिलेगी, देखेगा, अगर आपको exam की preparation करनी है, तो आपको वीडियो easily से, और बहुत अच्छे से मैंने आपको पढ़ा रखा, तो सबसे पहले क्या, आपको चैनल पर आना पड़ेगा, आप अपने चैनल पर आईगा, अध्यन education center पर आईगा, और यहाँ पर दीखेगा क्या, जैसे यह नीचे option है, इसको click कीजएगा, ठीक है, यहाँ पर click हो गई, ठीक है, यहाँ पर और बहुत सारा खुल जाएगा, जब यहाँ पर open हो जाएगा, यहाँ पर थोड़ा नीचे आना, so all लिखा होगा, तो so all पर click करना, ठीक है, जैसे मैंने so all पर click है, तो यहाँ पर सारी आ सब में सारी मैंने बना रखे हैं, वहाँ पर जा करके आप भी जरूर देख लिजए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा important है, बच्चे प्रेशान रहते हैं, यह आपको मिलगा, देखो क्या है, बारा वीडियो है, बारा की बारा चेप्टर हैं, सारे के सारे important हैं, ठीक है, लगभग मैंने सारे चप्टर खाल, जितना भी important चप्टर था, उसका मैंने वीडियो बना रखा है, आप सभी जितने भी student हैं, आप जा करके इन सारे वीडियो को चैनल पर देख लिजीगा, बी एसोसी 134 के आपको playlist मिलेगी, ठीक हैं, इन सभी को देख लिजे, ताकि आप अपने एक्जाम में अच्छे से अच्छे माक्स ज्यादा से ज्यादा नंबरों को आप गेन कर सकें तो ये वीडियो आपको कैसे लगा है मैं चैनल को जरूर सस्क्राइब किजिगा क्योंकि मैं BSOC 134 के और भी वीडियो मैं आपके लिए लेकर के जरूराओंगा एक्जाम चल भी रहा है और जल्द से जल्द आने वाले हैं वीडियो ताकि आपको और भी अच्छे से मैं आपके प्रिप्रेशन करवा सकूं इसलिए चनल को जरूर सस्क्राइब किला वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू सो मच जय हिंजय भारत